वीडियो के नीचे दाहिने तरफ सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और उसके दाहिने तरफ घंटी को दबा करके ऑल में क्लिक कर दीजिए। इससे इस चैनल में जो भी वीडियो डाले जाएंगे वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिलेंगे। वेलकम एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 के थ्योरम नंबर 38 को, जो चैप्टर नंबर 10 में है और पेज नंबर 164 में है। आप सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा शुरू से आखिर तक देखें ताकि आपको एक-एक बात अच्छी तरह से समझ में आए। ओके, तो सबसे पहले देखें कि थ्योरम में क्या लिखा हुआ है। थ्योरम में ये है, the opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary. इसका मतलब ये है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का जो अपोजिट एंगल्स होता है, यानी मुखालिफ का जाविया, आमने सामने का जाविया, वो सप्लीमेंट्री होता है, वो सप्लीमेंट्री होता है। सप्लीमेंट्री मतलब आप नीचे क्लास में पढ़े होंगे, अगर नहीं पता तो मैं आपको फिर भी एक एक वर्ड का मतलब बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे हमें ये जानना है कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसे कहते हैं। क्वाड्रिलेटरल मतलब तो आपको पता होगा, चार साइड से घिरा हुआ जो शक्ल होता है उसे क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। जैसे यहाँ पे आप ये देखें, ये चार साइड वाला एक क्वाड्रिलेटरल है। उसके साथ एक टर्म है साइक्लिक। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब ये होता है कि ऐसा क्वाड्रिलेटरल या ऐसा ज़ुअरबतुल अजला, ऐसा चार साइड वाला जिसका चारों पॉइंट जो है वो एक सर्कल पर होता है, एक दायरा पर होता है, इसे हम कहते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, समझ में आया होगा। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का जो अपोजिट एंगल होता है, यानी आमने सामने का एंगल, वो सप्लीमेंट्री होता है। सप्लीमेंट्री मतलब होता है ऐसा दो एंगल जिसको जोड़कर 180 डिग्री होता है, उसे कहते हैं सप्लीमेंट्री। ठीक है, उर्दू में इसे कहते हैं तकमीली। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल को उर्दू में कहते हैं मुश्तरकुल मुहीत ज़ू अरबतुल अज़ला। तो उर्दू नाम बहुत मुश्किल है, आप साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल आसानी के लिए याद रखें। और सप्लीमेंट्री मतलब जिसे दो एंगल को जोड़कर 180 डिग्री होता है, या फिर इसे हम कह सकते हैं दो राइट एंगल, एक राइट एंगल मतलब 90 डिग्री, तो दो राइट एंगल मतलब 180 डिग्री। ठीक है, तो सप्लीमेंट्री मतलब 180 डिग्री कहें तो भी सही, या टू राइट एंगल कहें तो भी सही। ठीक है, तो हमें साबित करना है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का ऑपोजिट एंगल आपस में सप्लीमेंट्री होता है, यानी उन्हें जोड़कर 180 डिग्री होगा। ओके, तो अब हम बढ़ते हैं।
तो स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर थ्योरम के मुताबिक यहाँ पर मैंने एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का नक्शा बनाया है। एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल यहाँ पर जो है ए बी सी डी है, ठीक है। ये क्वाड्रिलेटरल है, चार साइड से घिरा हुआ। तो सवाल में क्या दिया हुआ है, गिवन यानी दिया हुआ क्या है, A B C D is a cyclic quadrilateral. A B C D ये जो क्वाड्रिलेटरल है ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ऑफ ए सर्कल, एक सर्कल का विथ सेंटर ओ, जिसका सेंटर ओ है, ठीक है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इसलिए क्योंकि इसका चारों पॉइंट ए बी और सी और डी, ये चारों पॉइंट एक सर्कल के ऊपर है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या साबित करना है, साबित ये करना है कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का अपोजिट एंगल आपस में सप्लीमेंट्री होगा, यानी आमने सामने का एंगल जो है उन्हें जोड़कर दो राइट एंगल होगा या फिर 180 डिग्री होगा। तो आमने सामने या अपोजिट एंगल किसे कहते हैं, यहाँ पे आप देखें नक्शा में ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो आमने सामने या अपोजिट एंगल मतलब हो रहा है जैसे ये वाला एंगल, यहाँ पर जो एंगल है इसके सामने का एंगल होगा ये वाला, ठीक है। तो ये दोनों हो जाएगा अपोजिट एंगल। इसी तरह से ये वाला जो एंगल है यहाँ पर उस इसका अपोजिट होगा ये वाला एंगल यहाँ पर, ठीक है। ये दोनों जगह एक दूसरे का अपोजिट। तो इन दोनों को जोड़कर या फिर इन दोनों को जोड़कर 180 डिग्री होगा या दो राइट एंगल होगा, ये हमको साबित करके दिखाना है, ओके। तो हमें प्रूफ क्या करना है, साबित करना है A B C angle A B C, कौन सा एंगल ए बी सी, इसको मैं दिखा दूं आपको, ए बी सी ये वाला एंगल होगा, ठीक है, एंगल ए बी सी, और इसका ऑपोजिट कौन सा होगा, ये वाला एंगल होगा। इस एंगल का नाम क्या होगा, A D C, angle A D C. इन दोनों को जोड़ने से बराबर होगा दो राइट एंगल या 180 डिग्री। तो ये हो जाएगा, अगर इन दोनों को जोड़ के टू राइट एंगल दिखाए तो मतलब हम कह सकेंगे हाँ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का अपोजिट एंगल जोड़ने से 180 होता है या सप्लीमेंट्री होता है। इसी तरह से इन दोनों को जोड़कर भी हमें दिखाना क्या पड़ेगा, 180 या दो राइट एंगल इन दोनों को। इसका नाम क्या होगा, बी ए डी, ये वाला एंगल का नाम, और इसका नाम होगा बी सी डी, ये वाला एंगल। इन दोनों को जोड़ के कितना होगा, दो राइट एंगल। तो ये हमें प्रूव करके दिखाना है, इन दोनों का जोड़ दो राइट एंगल होगा और इन दोनों का जोड़ भी दो राइट एंगल होगा। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले तो हम ये करेंगे, हम अभी फ़िलहाल ये दिखाएंगे कि एक जोड़ा का जोड़ टू राइट एंगल दिखाएंगे, यानी सिर्फ अभी हम दिखाने वाले बी और डी, इन दोनों को जोड़ने से 180 होगा। अभी हम फ़िलहाल ये दिखाएंगे, ठीक है। इसके लिए हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन बनाएंगे, और कंस्ट्रक्शन में हम ये करने वाले हैं या बनावट, तो कंस्ट्रक्शन में हम ये करेंगे कि हम ओ से ए और ओ से सी को जोड़ देंगे, ठीक है? ए ओ और ओ सी को जोड़ने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स हमने ओ से ए से ओ और ओ से सी को जोड़ दिया है, जिसे हम यहाँ पे लिखेंगे, ओके? क्या लिखेंगे? A comma O and C comma O, यानी ए ओ और C O C O are joined. इन दोनों को हमने ज्वाइन कर दिया, यानी जोड़ दिया है, ठीक है? इसके बाद अब हम प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं या सबूत की तरफ। आप एक एक बात को ध्यान से सुने, अच्छी तरह से समझने की कोशिश करें, बिल्कुल आपके लिए आसान होगा थ्योरम समझना। आप बस ध्यान से वीडियो को देखें और अच्छी तरह समझने की कोशिश करें, ठीक है? सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख लें स्टूडेंट्स, जब हमने ए ओ से ए को और ओ से सी को जोड़ दिया तो फिर यहाँ पर देखिए कि एंगल बना है। यहाँ पे इस एंगल का नाम क्या होगा? ए ओ ए ओ सी। यहाँ पे एंगल मैं आपको दिखा दूँ, ये वाला एंगल है ना। इससे पहले मैंने जो भी थ्योरम बनाए, थ्योरम नंबर चौंतीस, पैंतीस, सैंतीस, वहाँ पर मैंने इस चीज़ का बार बार जिक्र किया है कि यहाँ पर जो सेंटर में जो एंगल बन रहा है ये वाला, दोनों रेडियस को मिलाने से, तो ये कौन सा एंगल होगा? ए ओ सी, ये वाला एंगल, ये एंगल एट द सेंटर हो गया, ठीक है? Angle at the centre A O C, ये वाला हो गया एंगल एट द सेंटर. तो यहाँ पे हम लिखने वाले हैं angle A O C is the angle at the centre and ये जो एंगल एट द सेंटर है ये कौन से आर्क पर है, देखें कौन से कोस पर बना है, तो इसका ये साइड वाला पॉइंट है और इसका साइड वाला पॉइंट है सी, ठीक है ना। तो यहाँ ए और सी ये नीचे वाला आर्क पर बना है, ये वाला आर्क, ठीक है। इस आर्क या कोस का क्या नाम है? ए बी सी। तो एंगल एट द सेंटर कौन से आर्क पर बना है? ए बी सी आर्क पर बना है, ठीक है। और यही साइड वाला पॉइंट को आप यहाँ से मिलाए ऊपर तरफ देखें, ये वाला लाइन और ये वाला लाइन कहाँ पे मिल रहा है? यहाँ पे डी पर। तो यहाँ पे जो एंगल बन रहा है ये कौन सा एंगल होगा? जो ए और सी को हम आगे यहाँ पे मिला रहे हैं तो ये वाला होगा एंगल इन द सरकमफेरेंस या एंगल एट द सरकमफेरेंस, ठीक है ना। इसका नाम क्या होगा? ए डी सी। तो ये ए डी सी क्या होगा? एंगल एट द सरकमफेरेंस होगा। And angle A D C is the angle at the circumference, ठीक है। एंगल एट द सरकमफेरेंस भी कहते हैं या एंगल ऑन द सर्कल भी कहते हैं। आप दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। किताब में एंगल ऑन द सर्कल लिखा हुआ वो भी आप लिख सकते हैं। मैं अपने आसानी के लिए एंगल एट द सरकमफेरेंस लिखता हूँ, ठीक है। तो A O C angle at the centre है और A D C angle at the circumference है, और दोनों ही, ये वाला और ये वाला, दोनों ही कौन से आर्क पर बना है? दोनों ही सेम आर्क कौन से पे बना है? ए बी सी पर बना है, ठीक है। यहाँ पे लिख लेंगे on the same arc, on the same arc, same कोस पर बना हुआ है। कौन सा कोस है? A B C, A B C. तो इससे पहले जो थ्योरम नंबर 34 है उसमें हमने पहले भी आपको बताया है कि एक ही आर्क पर, सेम आर्क पर अगर एंगल एट द सेंटर होता है और एंगल एट द सरकमफेरेंस होता है तो angle at the centre angle at the circumference का डबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए ओ सी जो है वो ए ओ सी जो है ए डी सी का डबल होगा, ठीक है। ए ओ सी जो है ये ए डी सी का डबल हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम वो चीज़ लिखेंगे, इसलिए हम क्या लिखेंगे, ए ओ सी डबल होगा यानी दो गुना होगा किसका, ए डी सी का। टू से इंटू के यानी दो गुना, ठीक है। टू को अगर हम इस तरफ लेकर के आएंगे तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, वन बाई टू हो जाएगा। टू को इस तरफ लेके आ जाए, one by two angle A O C, इस तरफ क्या होगा, एंगल ए डी सी होगा, ठीक है ना। और इसको आप घुमा के लिख दें और इसको इस तरफ लिख दें और इसको इस तरफ लिख दें। Angle A D C equal to कितना होगा, वन बाई टू यानी आधा ऑफ ए ओ सी, ठीक है। इसको आप एक नाम दे देंगे नंबर वन, ठीक है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, फिर अब यहाँ से दोबारा देखें, आप नक्शे में ध्यान से देखें कि ये तो था angle at the centre A O C, ठीक है, और इसके ठीक ऊपर जो एंगल है ये वाला एंगल, ठीक है, इसको मैं नक्शा से दिखा दूं आपको। ये ठीक ए ओ सी के ऊपर में जो नक्शा है ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ठीक है। तो ये जो एंगल है ऊपर में ना ए ओ सी के ऊपर में, इसको भी, इसका भी नाम ए ओ सी होगा, ठीक है। लेकिन इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स एंगल का मतलब होता है जो 180 डिग्री से बड़ा होता है लेकिन 360 डिग्री से छोटा होता है। तो ये वाला जो ए ओ सी होगा, ये नीचे वाला, ये तो 180 से कम है, लेकिन ये ऊपर वाला जो होगा ये 180 से बड़ा होगा, इसको हम लोग रिफ्लेक्स एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो ए ओ सी का रिफ्लेक्स एंगल ये वाला होगा ठीक है, ये भी होगा एंगल एट द सेंटर, ठीक है, क्योंकि ये भी सेंटर पे बना है। और इसके हिसाब से ये कौन से आर्क पर बना है, तो इसके हिसाब से ये चूँकि नीचे है तो इसका आर्क जो होगा, इसका जो दोनों साइड वाला पॉइंट है ए और सी, ये इस तरफ ये वाला आर्क होगा इसका, क्योंकि ये इस तरफ नीचे बना है, ठीक है ना। वो अगर हम पीछे से देखेंगे, उस तरफ से देखेंगे तो इसका जो आर्क होगा वो होगा A D C. A O C का रिफ्लेक्स एंगल, ये वाला ए ओ सी रिफ्लेक्स एंगल, इसका आर्क होगा ए डी सी। और इसके हिसाब से जो यहाँ पर है ए बी सी, ये वाला जो एंगल है, ये वाला होगा एंगल एट द सरकमफेरेंस, और इसका भी आर्क कौन सा होगा इसके हिसाब से, ये इस तरफ होगा, ठीक है, इसका आर्क होगा ए डी सी। जिस तरह हम इस तरफ से देख रहे हैं, इस तरफ अगर हम इस तरफ से देखेंगे, इस तरफ से देखेंगे तो हमें ये चीज़ समझ में आएगा, ये वाला होगा एंगल एट द सेंटर और ये वाला होगा एंगल एट द सरकमफेरेंस, और इन दोनों का आर्क कौन सा होगा, ये वाला होगा ए डी सी। तो उसे हम लिखने वाले हैं। Again reflex angle AOC is the angle at the center and angle, ये वाला एंगल ए बी सी, ये वाला angle, angle A B C is the angle at the circumference on the same arc. कौन सा आर्क होगा? आर्क होगा ये वाला ऊपर वाला A D C, on the same arc A D C, ठीक है। तो जब इस तरह होगा तो यहाँ से भी क्या हम बोलेंगे, ये वाला एंगल एट द सेंटर है रिफ्लेक्स ए ओ सी, और ए बी सी हो गया एंगल एट द सरकमफेरेंस, तो ये वाला इसका डबल होगा, इसलिए हम क्या लिखेंगे, reflex angle A O C equal to होगा, डबल होगा किसके, एंगल ए बी सी के, ठीक है। फिर इसी तरह जिस यहाँ पे हमने किया तो उसी तरह यहाँ भी करेंगे, टू को इस तरफ लेके आएँगे तो वन बाई टू हो जाएगा, one by two reflex A O C equal to यहाँ पे हो जाएगा ए बी सी। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसके बाद इसको इस तरफ लिख देंगे, इसको इस तरफ लिख देंगे, इसलिए A B C equal to कितना होगा, हाफ, ये वाला इस तरफ लिखेंगे, हाफ रिफ्लेक्स ए ओ सी। इस चीज़ का हम एक नाम दे देंगे टू, इसे यहाँ पे वन नाम दिए थे, इसका नाम दिए टू। अब क्या करेंगे हम, अब हम करेंगे वन और टू को हम जोड़ देंगे, एक और दो को जोड़ देंगे, एडिंग वन एंड टू। एक और दो को जोड़ने से क्या होगा, लेफ्ट वाला लेफ्ट वाला ऐड हो जाएगा, राइट वाला राइट वाला ऐड हो जाएगा, ठीक है। और बीच में इक्वल टू होगा। तो ए डी सी यहाँ पे लेफ्ट में है और यहाँ पे लेफ्ट में क्या ए बी सी, ठीक है। तो ये दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको पहले लिख दें A B C plus A D C equals to कितना होगा, हाफ, या इसको पहले लिख लें चले, हाफ ए ओ सी प्लस ये वाला हो जाएगा हाफ रिफ्लेक्स ए ओ सी, ठीक है ना। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इन दोनों में देखिए one by two one by two half है, ये कॉमन निकाल ले, वन बाई टू कॉमन निकाल ले, यहाँ से क्या बचेगा, जो बचेगा ब्रैकेट में लिखेंगे यहाँ पे ए ओ सी और यहाँ पे रिफ्लेक्स ए ओ सी, ठीक है ना। इसके बाद ये हाफ होगा, A O C angle A O C plus reflex A O C, इन दोनों को जोड़ने से कितना होगा, ये नक्शे से समझ में आएगा, नक्शा देखें, नक्शा से देखें, नक्शा में आप देखिए ए ओ सी यहाँ पे ए ओ सी ये वाला, ए ओ सी ये वाला नीचे वाला, और रिफ्लेक्स ए ओ सी ये ऊपर वाला, इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो ये पूरा गोल होगा, ये पूरा एक गोल होगा एंगल। अब पूरा गोल एंगल कितना होता है हमें पता है, 360 डिग्री होता है, 360 डिग्री होता है। और 360 डिग्री होता है तो 360 डिग्री में कितना राइट एंगल होगा, एक राइट एंगल मतलब 90 डिग्री होता है, तो 360 में कितना 90 होता है, चार नब्बे होता है। तो 360 मतलब कितना राइट एंगल होगा, चार राइट एंगल होगा, ठीक है। तो हम चाहे तो 360 लिखें, चाहे तो हम चार राइट एंगल लिखें, तो हम यहाँ पे चार राइट एंगल लिखेंगे, ओके। तो ए ओ सी और रिफ्लेक्स ए ओ सी जोड़ने से कितना होगा, फोर राइट एंगल होगा। यहाँ पे इंटू है, यहाँ पे इंटू दिए, फोर राइट एंगल्स, या फिर कह ले 360 डिग्री। फिर दो से चार को काट देंगे यहाँ पे तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, दो आ जाएगा कट के, काटना नहीं बस आप ऐसे लिख दें दो, अगर काटना चाहे तो काट ही लें, ठीक है। दो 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 एक कम दो, two right angles, two right angles. तो ये हमें एक प्रूफ करना था, ए बी सी और ए डी सी एंगल को जोड़ने से कितना होगा, टू राइट एंगल होगा। ये हमारा एक प्रूफ हो चुका है, देखें एक प्रूफ हमें ये करना था A B C angle A B C और एंगल ए डी सी, इन दोनों को जोड़ने से कितना होगा, दो राइट एंगल होगा। हमने अभी करके दिखा दिया प्रूफ। यहाँ पे प्रूफ ए बी सी और ए डी सी दोनों को जोड़ने से two right angle, A B C और ए डी सी को जोड़ने से टू राइट एंगल, हमारा एक प्रूफ तो हो गया। दूसरा प्रूफ हमें क्या करना है, दूसरा प्रूफ ये करना है कि बी ए डी और बी सी डी को जोड़ने से भी दो राइट एंगल होगा, यानी बी ए डी ये वाला और बी सी डी ये वाला, इन दोनों को जोड़ने से भी दो राइट एंगल हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो उसे हम इसी तरह से बना सकते हैं, लेकिन हमें उतना लिखना नहीं है, हमें बस ये करना है कि इन दोनों को हम जोड़कर दो राइट एंगल के बराबर दिखाने के लिए हमने क्या किया था कंस्ट्रक्शन में, ओ से ए और ओ से सी को जोड़ा था। इसी तरह से अगर हम ओ से बी और ओ से डी को जोड़ते तो फिर ये वाला बी ए डी और ये वाला बी सी डी, इन दोनों का जोड़ भी दो राइट एंगल आ जाता। एक बार दोबारा सुन ले, अगर हम ओ से बी और ओ से सी डी को जोड़ते तो हमारा ये बी ए डी ये वाला और बी सी डी ये वाला, इन दोनों का जोड़ भी दो राइट एंगल के बराबर आ जाता है। तो बस हम वो बात यहाँ लिख देंगे कि इसी तरह बी ओ और बी ओ और ओ डी को जोड़कर हम ये प्रूव करेंगे, ये आ जाएगा। ठीक है, बस इतना लिखना है। क्या लिखना है, सिमिलरली एक ही लाइन में लिखेंगे, मैं यहाँ पे जगह की कमी के लिए यहाँ लिख देता हूँ। सिमिलरली यानी इसी तरह से by joining B O and D O we can prove, इसी तरह से बी ओ बी ओ और डी ओ को जोड़कर हम ये प्रूव कर सकते हैं कि वी कैन प्रूव दैट, जो दूसरा वाला प्रूव करना था क्या चीज़ है, B A D plus B C D equal to two right angles, ये आपको लिख लेना है लास्ट में। ओके, तो इस तरह से हम यहाँ पे थ्योरम को प्रूव हो चुका है। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं समझने में प्रॉब्लम हुई हो तो आप कमेंट में बताएँ और मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो टेंथ क्लास में पढ़ रहे हो, ताकि वो भी इन वीडियोज़ को देखकर अच्छी तरह से मैथ को समझ सके, सीख सके। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।